दोस्तों, अगर आप एक ऑप्शन ट्रेडर है तो आप लोगों ने ये टर्म बहुत ज़्यादा सुना होगा, that is ITM, ATM and OTM. तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ये ITM, OTM and ATM क्या है और ये किस प्रकार से एक इम्पोर्टेंट की रोल प्ले करता है आपकी option trading में। अगर आप गलत strike price चूज करते हो तो आपके नुकसान होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि strike price कैसे चूज करना है और ATM, ITM and OTM क्या है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। और यहाँ पे एक premium signals free of cost में आपको प्रोवाइड कराता हूँ टेलीग्राम चैनल पे, तो उसको ज्वाइन करने के लिए आप हमारा लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ पे हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पे जो है आपको सिग्नल्स प्रोवाइड किए जाएंगे, लेवल्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दोस्तों ये मेरा एंजल वन का अकाउंट है, मेन इंटरफेस। यहाँ पे जाएंगे हम लोग, ट्रेड नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट ट्रेड कर सकते हो आप निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के ऑप्शंस में। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ से जैसे आप ओपन करोगे ऊपर जो है सिलेक्ट यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ये निफ्टी है और यहाँ पे बैंक निफ्टी है। तो अगर आप निफ्टी में करना चाहते हो तो डायरेक्ट हो जाएगा, बैंक निफ्टी में करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे और बैंक निफ्टी आप देख रहे हो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। उसके बाद आपको आना है यहाँ पे नीचे ऑप्शन चेन में, दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे ऑप्शन चेन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे strike price कुछ दिखाई देगा, ठीक है। तो अब ये strike price चूज करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because आप लोग देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे देखिए फाइव हंड्रेड फाइव रुपीज़, पाँच सौ पाँच रुपये है। अगर आप यहाँ पे इस प्रीमियम की वैल्यू देखोगे पाँच सौ पाँच रुपये है और यहाँ पे देखोगे तो फोर्टी सेवन रुपीज़ है, ठीक है। सेम अगर इसको अपोजिट में देखेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो छः सौ पच्चीस रुपये है, यहाँ पे आप देखोगे तो एट्टी सेवन रुपीज़ है। तो अब कोई भी अगर इन्वेस्टर है जो न्यू कमर है, because यहाँ मार्केट में अभी स्टार्ट किया है, ज़्यादा उसको नॉलेज नहीं है, तो वो क्या सोचेगा कि यार मैं यहाँ पे छः सौ पच्चीस रुपये का बाई करने से बेटर मैं यहाँ पे एट्टी सेवन का क्यों ना बाई करूँ, है ना। आप लोगों ने कभी सोचा यहाँ पे ये फोर्टी सेवन प्राइस क्यों है, ये फाइव जीरो फाइव प्राइस क्यों है इस प्रीमियम का, जबकि सेम बैंक निफ्टी ही है सब में। सिर्फ एक strike price डिफरेंट होने से आपका प्रीमियम में इतना ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है, तो ऐसा क्यों है? और मोस्ट ऑफ द जो न्यू कमर्स वो यही गलती करते हैं कि वो यहाँ पे लो प्रीमियम देख के वहाँ से बाइंग करना स्टार्ट कर देते हैं, because या तो उनको नॉलेज नहीं होती है या फिर उनके पास फंड कम होता है। तो यहाँ पे एक लोट बाई करने के लिए भी आपको यहाँ पे पच्चीस हज़ार की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जबकि यहाँ से आप बाई करोगे तो आप यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये में भी एक फंड, एक लोट बाई कर सकते हो। बैंक निफ्टी का मैं बात कर रहा हूँ, बट ऐसा नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करना है, यहाँ पे देखिए आ, एक कॉल यहाँ पे पुट साइड में, ठीक है। तो सी अगर लेना है तो आपको ये वाला सारा सेक्शन है, पुट सेक्शन में अगर आपको जाना है, पी साइड में जाना है तो आप ये वाले सारे प्रीमियम यूज करेंगे। तो आपको strike price कैसे चूज करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो itm का मतलब होता है इन द मनी. तो आप इन द मनी कैसे चूज करेंगे, बैंक निफ्टी का मैं एग्जांपल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको निफ्टी में बताऊंगा। अभी बैंक निफ्टी का करंट प्राइस आप देख सकते हो यहाँ पे चल रहा है forty three thousand six hundred and thirty three, तो तैंतालीस हज़ार छः सौ तैंतीस रुपये इसका करंट प्राइस चल रहा है। तो अब तैंतालीस हज़ार छः सौ जो होगा ये होगा इसका atm, चाहे आप सीई साइड में लीजिए या फिर आप पी साइड में लीजिए, कॉल में जाइए या फिर पुट साइड में जाइए, इसका atm होगा तैंतालीस हज़ार छः सौ, मतलब प्राइस जो चल रहा है जिस रेंज में उसका नियरेस्ट कौन सा है, ठीक है। तैंतालीस हज़ार छः सौ नब्बे है तो भी तैंतालीस हज़ार छः सौ ही उसका atm होगा। सेम यहाँ पे तैंतालीस छः सौ तैंतीस है तो atm के लिए यहाँ पे तैंतालीस छः सौ यूज कर सकते हो। तो ये जो strike price हो गया, आ, एक मिनट, ओके ये एक्चुअली सिलेक्ट हो गया था, तो यहाँ पे जाएंगे दोबारा से बैंक निफ्टी ऑप्शन चेन और तैंतालीस छः सौ, ये हो गया इसका atm. अब आपको कॉल साइड में लेना है तो आपको ऑलवेज ट्रेड आपको ऑलवेज लेना है itm में, जैसे मैंने आपको पहले बताया, बट itm कॉल साइड का अलग होगा और पी साइड के लिए अलग से itm होगा। तो कॉल साइड में अगर आपको itm लेना है तो आप क्या कीजिए, नीचे की तरफ आइए, प्राइस जितना है उससे नीचे आइए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको तैंतालीस चार सौ, तैंतालीस पाँच सौ, तैंतालीस तीन सौ, तैंतालीस दो सौ, ये सारे कॉल साइड के लिए itm है बैंक निफ्टी में, ठीक है। करंट वीक एक्सपायरी की बात करो, यहाँ पे पंद्रह दिसंबर का एक्सपायरी है। तो अगर यहाँ मैंने आपको क्या बताया, अगर आपको कॉल साइड में लेना है तो itm जो होगा वो जो प्राइस चल रहा है उससे नीचे का होगा। तैंतालीस छः सौ प्राइस चल रहा है यहाँ पे, अब तैंतालीस पाँच सौ itm हो गया, तैंतालीस तीन सौ itm हो गया। अब आगे मैं वीडियो ये मैं पहले बता रहा हूँ itm क्या होता है, otm क्या होता है, atm क्या होता है। फिर मैं आगे बताऊंगा आपको कि आप किस प्रकार से best strike price चूज कर सकते हो itm otm के लिए option trading में, ठीक है। उसके बाद अगर आपको यहाँ पे पुट साइड में लेना है तो पुट साइड के लिए आप ऊपर की साइड में जाओगे तो वो आपका itm हो गया पुट साइड के लिए। जैसे तैंतालीस छः सौ चल रहा है तो सात सौ हो गया itm, आठ सौ हो गया itm, तैंतालीस नौ सौ, फोर्टी फोर थाउजेंड, ये सारे otm हो गए हैं, सॉरी itm हो गए हैं पुट साइड के लिए। अब otm कहाँ पे होंगे, तो otm इसके अपोजिट में होंगे। जो प्राइस चल रहा है उससे अगर नीचे जाओगे कॉल साइड में, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, तैंतालीस छः सौ प्राइस चल रहा है अभी यहाँ पे, तो तैंतालीस सात सौ जाओगे आउट ऑफ द मनी किसके लिए, कॉल साइड के लिए। सेम यहाँ पे तैंतालीस पाँच सौ आओगे ये वाला, तो ये otm किसके लिए, पुट साइड के लिए। कॉल साइड के लिए ऊपर की तरफ ये सारे जो है कॉल साइड के लिए क्या हो गए, ये हो गए otm, ठीक है। ये सारे क्या हो गए itm, सॉरी otm हो गए ये किसके लिए, पुट साइड के लिए, ठीक है। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया होगा, मैं आपको अगेन क्लियर कर देता हूं। अगर आप सी साइड में जाओगे तो बैंक निफ्टी में सीई में जो itm होगा वो होंगे ये सारे। अभी करंट प्राइस के हिसाब से बता रहा हूं मैं, otm जो होगा वो होगा ये सारे कॉल साइड के लिए। आप इसके अपोजिट पुट साइड के लिए itm क्या होगा, ये सारे itm, और otm क्या होगा, ये सब, ठीक है। अगर आपको थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है तो आप ये याद कीजिए, प्राइस जितना कम होगा मतलब कि वो otm साइड में है, है ना। यहाँ पे आप देख रहे होगे ना, यहाँ पे देखिए 47 है कॉल साइड में और यहाँ पे 505 है, मतलब कि ये otm है, ये itm है, यहाँ प्राइस ज़्यादा महंगा। सेम यहाँ पे देखिए 625 है, 87 है, मतलब ये otm है पुट साइड में, ये itm है, ठीक है। और एट द मनी तो मैंने आपको बता दिया, जो प्राइस चल रहा है उसी का जो नियरेस्ट है वो atm होता है, ठीक है। तो अब मैं ये बैंक निफ्टी बता दिया, मैं आपको एग्जांपल लेके चलता हूँ निफ्टी में। निफ्टी में जाएंगे हम, यहाँ पे ऑप्शन चार्ट सेलेक्ट करेंगे और इसके जो strike price होता है वो हर 50 पॉइंट पे होता है, बैंक निफ्टी में 100 पॉइंट पे होता है। तो यहाँ पे जो मैंने सेम बताया, अभी प्राइस चल रहा है कितना, अठारह हज़ार चार सौ छियानवे। तो आप अट्ठारह चार सौ भी आप ले सकते हो atm के लिए, या सॉरी अठारह चार सौ नहीं ले सकते, अट्ठारह चार सौ पचास ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पे 50 पॉइंट का है, या फिर आप अट्ठारह पाँच सौ भी ले सकते हो, कोई बड़ा इश्यू नहीं है। अगर मार्केट अप जा रहा है तो अट्ठारह पाँच सौ आपका एट द मनी हो जाएगा, जैसे ही ये 500 क्रॉस करेगा, ठीक है। बट अगर आप इन द मनी की बात करें तो कॉल साइड में इन द मनी कौन से होंगे, ये सारे, और पुट साइड में इन द मनी कौन सा होगा, ये सारा, ठीक है। अगेन कॉल साइड में आउट द मनी कौन सा होगा, ये सारे, और पुट साइड में otm out of the money कौन सा होगा, ये सारे, ठीक है। उसको आप अगेन कैसे याद रख सकते हो, प्रीमियम यहाँ पे देखिए लो है, एक सेकेंड, ये देखिए प्रीमियम यहाँ पे आपको लो दिखाई दे रहा है, मतलब कि ये सारे otm है, ठीक है। यहाँ पे लो दिखाई दे रहा है, ये otm है, यहाँ पे कॉल साइड में है, यहाँ पे पुट साइड में है, ठीक है। तो ये आपको मैंने बता दिया itm, otm, atm क्या होता है, कैसे आपको पता करना है कि ये itm है या फिर otm है। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि आपको best strike price कैसे चूज करना है। तो अगर बात करें निफ्टी की, निफ्टी और बैंक निफ्टी में दोनों में अलग अलग कंडीशंस है। निफ्टी की अगर बात करें तो जो करंट प्राइस चल रहा है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे निफ्टी का अगर मैं बात करूँ तो करंट प्राइस चल रहा है अभी अट्ठारह हज़ार चार सौ छियानवे का। तो यहाँ पे आपको ऑलवेज itm में ट्रेड करना है। तो अगर आप कॉल साइड में ले रहे हैं या फिर पुट साइड में ले रहे हो, किसी भी साइड में ले रहे हो, आप 100 से लेकर के 200 पॉइंट का मिनिमम डिफरेंस रखिए। मिनिमम 100 पॉइंट, इसके ज़्यादा आप 200 भी रख सकते हो, 300 भी रख सकते हो, बट मिनिमम 100 पॉइंट का आपको डिफरेंस रखना ही है। फॉर एग्जाम्पल अट्ठारह पाँच सौ आप राउंड फिगर में मान सकते हो इस प्राइस को अट्ठारह पाँच सौ। तो अगर आपको यहाँ पे कॉल साइड में लेना है तो itm के लिए आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे मिनिमम यहाँ पे अट्ठारह चार सौ, ठीक है। उसके बाद अठारह तीन सौ पचास जाओगे और बेटर है, अठारह तीन सौ जाओगे तो और भी बेटर है, और इनफ रहेगा अगर आप यहाँ पे अट्ठारह तीन सौ तक जाते हो तो, बिकॉज दो सौ पॉइंट का difference is more than enough. Nifty में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं होती है। तो आप यहाँ से 100 से 200 पॉइंट का आप एटलीस्ट strike price जो है कम करके चलिए अगर आप चाहते हो अच्छे ट्रेड करना निफ्टी में। बैंक निफ्टी में अगर चाहते हो, बैंक निफ्टी में यही जो क्राइटेरिया है, निफ्टी में 100 से 200 पॉइंट है, बैंक निफ्टी में आपका हो जाएगा 200 से 300 पॉइंट, बिकॉज यहाँ पे वॉलेटिलिटी ज़्यादा है और हर एक 100 पॉइंट का डिफरेंस भी है। फॉर एग्जाम्पल तैंतालीस छः सौ थ्री है यहाँ पे, करंट प्राइस। तो अगर आपको लॉन्ग में जाना है तो itm के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तैंतालीस, चार सौ या फिर तैंतालीस तीन सौ, ये एटलीस्ट आपको ये दो चूज करने पड़ेंगे। मिनिमम तैंतालीस चार सौ, दो सौ पॉइंट एटलीस्ट नीचे चाहिए आपको, तैंतालीस चार सौ या फिर तैंतालीस तीन सौ का strike price चूज कीजिए। फिर चाहे प्रीमियम आपको थोड़ा ज़्यादा लगेगा, बट आपका डेफिनेटली यहाँ पे, अ, डीके नहीं होगा। ऑप्शन जो होता है ना, प्रीमियम जो डीके का एक इश्यू होता है वो आप लोगों को पता नहीं रहता है। अगर आप आउट ऑफ द मनी चले गए तो आपका प्रीमियम डीके बहुत जल्दी होता है। इसीलिए strike price बहुत इंपॉर्टेंट की रोल प्ले करता है कि आप ट्रेड जो ले रहे हो वो itm में ले रहे हो या फिर otm में ले रहे हो। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा। या फिर टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम में जुड़िए, वहाँ पे आप हमसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सारे डाउट्स आपको वहाँ पे क्लियर कर दिए जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट्स के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।